सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका caruniversity के एक नई वीडियो में। आज आपके सामने है Maruti Suzuki S-Presso VXI variant. ये एस्प्रेसो का सबसे ज़्यादा बिकने वाला वेरिएंट है। अगर मैं बात करूँ इसकी एक शोरूम प्राइस की तो वो है पाँच लाख पंद्रह हज़ार रुपये। और इसके डायमेंशंस की बात करूँ तो इसकी लेंथ है पैंतीस सौ पैंसठ एम एम की और इसकी विड्थ है पंद्रह सौ बीस एम एम। और व्हील बेस की बात करूँ तो लगभग तेईस सौ अस्सी एम एम का इसका व्हील बेस होने वाला है। इस गाड़ी को निकालने का मकसद था marutisuzuki का, वो है ग्राउंड क्लियरेंस एंड एक छोटी एसयूवी का लुक प्रेजेंस कर सके। तो यही एक मकसद था और ये खरी उतर रही है अपने मकसद पे, क्योंकि इसका जो लुक है वो कहीं ना कहीं मिनी एसयूवी जैसा है और इसके अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाता है। 180 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस इसमें क्लेम किया जाता है और वो अच्छा खासा भी है बाकी गाड़ियों से। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को फ्रंट लुक से। तो यहाँ पर आप देख पाओगे इसकी हेडलाइट को, जो कि हेलोजन हेडलैम्प है, हेलोजन बल्ब के साथ, और इंडिकेटर भी यहाँ पर हमें बल्ब में ही मिल रहा है। फ्रंट हेडलाइट आप देख सकते हो बहुत ही शार्प और स्क्वायर शेप में इसकी हेडलाइट मिल जाती है, जो कि एक एसयूवी और बॉक्सी लुक प्रेजेंस करती है। और उसी के साथ आप देख पाओगे इसका बोनट का जो हाइट है वो एक आल्टो साइड में जो आप देख सकते हो, आल्टो के बोनट की हाइट और इसके बोनट की हाइट, यही था इसका मकसद, इसको एक एसयूवी जैसा लुक देना और हाइट इसमें ज़्यादा रखी गई है। सिटिंग पोजीशन भी इसमें हाई है थोड़ी सी बाकी गाड़ियों से। तो साइड लुक भी आप देख सकते हो, इसमें आप बॉक्सी डिज़ाइन देख सकते हो, इसमें ग्राउंड क्लियरेंस भी अच्छा खासा है वो भी आप देख सकते हो। और ब्लैक कलर के इसमें रिम्स मिल रहे हैं हमें, जिसके ऊपर व्हील कैप्स भी आते हैं, वो अभी इसमें अंदर रखे गए हैं, वो भी डिलीवरी के वक्त लगा के देने वाले हैं। तो अभी आप देख सकते हो ब्लैक कलर में इसके डोर हैंडल्स मिल जाते हैं और रूफ रेल्स वगैरह एंटीना कुछ नहीं मिलता, आपको सारा एज एन एक्सेसरीज लेना पड़ता है या फिर टॉप मॉडल में ये मिल जाता है। यहाँ पर आप देख पाओगे टायर एम आर एफ का मिल रहा है, यहाँ पर 14 इंच का इस पर टायर मिल जाता है। इसमें हमें one sixty five seventy R fourteen inch के टायर प्रोफाइल का टायर मिल जाता है। और उसी के साथ आप देख पाओगे यहाँ पर इंडिकेटर मिल जाता है फेंडर पे, और इसके ओआरवीएम जो है वो नॉर्मली ब्लैक कलर के है, जो कि एक स्टिक से एडजस्ट हो जाते हैं, अंदर स्टिक है वो उससे एडजस्ट हो जाते हैं। यहाँ पर आपको ये मैनुअली फोल्ड करने पड़ते हैं हाथ से। और ये ब्लैक कलर में इसके डोर हैंडल्स भी है और इसके मिरर भी है। और इस तरह का इसका सिंपल लुक है। और व्हील बेस भी आप देख सकते हो, रनिंग बोर्ड यहाँ पर मिल रहा है जो कि एक ब्लैक कलर में ही है। और इस, इस तरह का इसमें साइड डिज़ाइन और बैक का भी डिज़ाइन आप एक बार चेकआउट कर लो। कहीं ना कहीं ये ब्रेजा जो पहले आती थी उसके जैसे इसका टेल लाइट का डिज़ाइन और रियर का लुक है। आप देख पाओगे यहाँ पर हेलोजन में ही हमें turn indicator and reverse light मिल रही है और ये पूरा हेलोजन बल्ब सेटअप है टेल लाइट का। और यहाँ पर भी आप देख पाओगे एस्प्रेसो की साइड में बैजिंग और बीच में सुजुकी का लोगो मिल जाता है। यहाँ पर डिफॉगर्स नहीं मिलते, वाइपर नहीं मिलता, लेकिन स्टॉप लैम्प ज़रूर मिल जाता है। पार्किंग सेंसर्स है दो रियर बम्पर पे, और रियर बम्पर भी पूरा ब्लैक कलर में मिल जाता है। यहाँ पर है फ्यूल कैप है इसकी लेफ्ट साइड में, और 27 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी है इसका। और इस तरह से इसका ओवरऑल लुक आपने देख लिया है।
चलिए इसका इंटीरियर देख लेते हैं। पहले तो मैं आपको इसकी चाबी दिखा दूँ। तो इस तरह की हमें नॉर्मल की मिलती है इसमें, जो कि बाकी गाड़ियों में यही की आती है सेंट्रल लॉकिंग के साथ। लॉक ऑन लॉक का बटन यहाँ पर ही मिल जाता है और दूसरी जो की है वो नॉर्मली मिल जाती है विदाउट बटन्स। तो इसे रख देते हैं यहाँ पर। और यह है इसका डोर, फुल्ली ब्लैक कलर का इंटीरियर है इसका, कोई भी ड्यूअल टोन कलर वगैरह नहीं मिलता इसमें। आप ये देख रहे हो इसकी छत कितनी हाइट पे, मतलब इसमें चढ़ना उतरना बहुत ही आसान होने वाला है। तो आप देख पा रहे हो इसका डोर तो पूरा ब्लैक कलर में, डोर में हमें स्पीकर, दो स्पीकर मिल जाते हैं। पीछे की तरफ भी आप देख सकते हो कोई स्पीकर नहीं मिलता। पावर विंडो भी हमें सिर्फ फ्रंट में मिल जाते हैं। यहाँ पर अंडर थाई सपोर्ट भी इसमें ठीक ठाक सफिशिएंट इनफ मिल जाता है। और जो ये सीट्स है वो पूरी फैब्रिक सीट्स है और हेडरेस्ट भी इसमें इंटीग्रेटेड है, एडजस्टेबल नहीं है। तो ये पूरी इस तरह की सीटिंग मिल जाती है हमें इसमें। थोड़े से हाइट पे आप बैठते हो, यही एक फीलिंग आ जाती है एक एसयूवी जैसे गाड़ी में बैठने की। बाकी तो सब नॉर्मल है इसमें। आप देख पाओगे यहाँ पर manual एसी मिल जाता है और इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो बीच में मिल जाता है, ड्राइवर के सामने नहीं, तो ये बीच में आता है, जैसे कि नैनो में आता था वैसे ही। और एटीओज़ में भी यही इसी तरह का आता था। तो आप देख पाओगे यहाँ पर स्क्रीन वगैरह नहीं मिलती, सिंपली ब्लूटूथ स्टीरियो मिल जाता है, जो कि यूएसबी और ऑक्स को सपोर्ट करता है ब्लूटूथ के साथ। ये डिजिटली शो होने वाला आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, ऑरेंज कलर में ये डिस्प्ले होता है और नीचे हमें टैकोमीटर मिल जाता है, जहाँ पर हमें फ्यूल गेज और कूलेंट टेम्परेचर शो होता है। आरपीएम मीटर भी यहाँ पर दिख जाता है आपको और ये यहाँ से एडजस्ट हो जाता है पूरा ट्रिप ए ट्रिप बी, और वार्निंग लाइट्स भी इसमें दिखाई देती है। ये इसका स्टेरियो आप देख पा रहे हो, टू डी स्टेरियो है ब्लूटूथ के साथ। वॉल्यूम के लिए नॉब मिल जाते हैं, माइक भी यहाँ पर डेडिकेटेड है। यहाँ पर यूएसबी और ऑक्स आउटलेट है। ये बंद और चालू करने के लिए बटन मिल जाता है। ये दो पावर विंडो के कंट्रोल्स है यहाँ पर बीच में, और उसी के बीच में हमें हज़ार्ड का बटन और ये manual एसी के कंट्रोल्स यहाँ पर मिल जाते हैं। बारह वोल्ट का सॉकेट यहाँ पर है और बाकी तो मोबाइल रखने के लिए जगह और दो कप होल्डर मिल जाते हैं। Five speed manual gear box मिल जाता है इसमें। ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन आता है लेकिन वो टॉप मॉडल में आता है। और इस तरह से स्पीड शो होती है आपको। लो फ्यूल की वार्निंग हमें स्टेरियो में दिखाई देती है, आप देख सकते हो। और उसी की तरह यहाँ पर हमें एसी वेंट्स मिल जाते हैं जो कि बहुत ही हाई माउंटेड है, बहुत ही ऊपर माउंट किए गए हैं एसी वेंट्स, ताकि हवा ऊपर से फ्लो के पीछे जा सके। और इस तरह का डिज़ाइन एलिमेंट एक अच्छा है, आप देख पा रहे हो इस तरह से ये एडजस्ट हो जाते हैं पूरे।
दोनों साइड में हमें गोल एसी वेंट्स मिल जाते हैं। उसी की तरह यहाँ पर आइडल स्टार्ट स्टॉप का बटन है, तो ये दबाओगे तो हमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी शो होता है कि ये ऑफ ऑन हो चुका है फीचर इस तरह से। और ये बहुत काम आता है जब आप ट्रैफिक में फंसते हो तो ये ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है और क्लच दबाने पर ये ऑटोमेटिकली चालू हो जाती है जब आपको चलाना होता है। तो ये है इसका डैशबोर्ड का डिज़ाइन। यहाँ पर भी जगह मिल जाती है और ग्लो बॉक्स भी इसमें ठीक ठाक मिल जाता है। और ये मैनुअल I R V M भी नहीं मिलता इसमें। और इस तरह टिकट होल्डर मिल जाता है लाइट से येलो कलर की, और मिरर नहीं मिलता सनवाइज़र में। तो ये दो एयरबैग्स सामने की तरफ मिल जाते हैं। इसके अलावा हमें सेफ्टी फीचर के नाम पर anti lock braking system, central locking, power door locks, child safety locks, two airbags, seat belt warning, door ajar warning. यहाँ पर भी हमें स्पेस मिल जाता है ड्राइवर के लिए। हेडलाइट लेवलिंग के लिए यहाँ पर नॉब मिल जाती है। तो हेडलाइट ऑन करने के लिए यहाँ पर स्विच है और वाइपर के लिए यहाँ पर स्विच है। तो इस तरह का इसका स्टीयरिंग एडजस्टमेंट कुछ नहीं मिलता इसमें। फिक्स्ड स्टीयरिंग व्हील है इसका, एडजस्ट नहीं होता। Engine check warning, EBD, speed alert, speed sensing auto door locks, pretensioners and force limiter, seat belts, इस तरह के सेफ्टी फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। चलिए देखते हैं इसका rear seat comfort and features क्या है। फीचर्स तो ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा मैं इसमें, क्योंकि एंट्री लेवल हैचबैक है तो यहाँ पर स्पेस भी अच्छा खासा मिल जाता है, क्योंकि ये हाइट में है, ज़्यादा ऊंची गाड़ी है तो इसकी वजह से स्पेस तो अच्छा मिलना ही है। जैसे कि इनकी सक्सेसफुल गाड़ी वैगनर कई सालों से चलती आ रही है, वही डिज़ाइन फिलोसॉफी यहाँ पर यूज़ की गई है। अंडर थाई सपोर्ट भी यहाँ पर सफिशिएंट इनफ मिल जाता है और रियर में हमें पावर विंडोज़ नहीं मिलते। डोर ट्रिम वैसे ही हमें हार्ड प्लास्टिक में मिल जाती है पूरी ब्लैक कलर में। तो ये था इसका रियर का डिज़ाइन। चलिए इसका बूट ओपन करते हैं। बूट ओपन करने के लिए हमें आगे से ही खोलना पड़ता है। रियर में कोई बटन वगैरह, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन वगैरह कुछ नहीं मिलता। चाबी लगाओ नहीं तो आगे से ओपन करो। तो यहाँ पर हमें 240 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। पार्शियल ट्रे इसमें नहीं मिलती, आपको एज एन एक्सेसरीज लेनी पड़ती है। यह है इसका स्पेयर व्हील जो कि 14 इंच का ही है और स्टील रिम में ही है ब्लैक कलर की। इस तरह का इसका बूट स्पेस है 240 लीटर का। डीप भी है अच्छा खासा, तो आप ये सीट फोल्ड भी कर सकते हो, पूरी बेंच टाइप फोल्ड हो जाती है, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट नहीं होती। ये इसका पेट्रोल टैंक 27 लीटर का पेट्रोल टैंक कैपेसिटी है। चलिए इसका बोनट ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका हज़ार सीसी का पेट्रोल इंजन। इस तरह से ओपन होता है इसका बोनट। तो चलिए खोलते बोनट और आपको दिखाते हैं। तो ये है one litre three cylinder petrol engine जो प्रोड्यूस करता है 66 bhp with 89 Nm torque. ये five speed manual gear box के साथ यहाँ पर हमें सीएनजी का भी ऑप्शन मिल जाता है, विद ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन इसमें अवेलेबल है। और ये नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन है तो इसमें सीएनजी अवेलेबल है। और ये कंपनी इसमें लगभग 22 के एम पी एल का माइलेज क्लेम करती है।
और ये Maruti Suzuki अल्टो 800 से कहीं ज़्यादा बेहतर ऑप्शन आपको मिल जाता है सिर्फ तीस या चालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पर। तो मेरे हिसाब से आल्टो लेने वालों को ये ज़रूर कंसिडर करना चाहिए कि ये इंजन ले लो, क्योंकि आल्टो 800 में 800 सीसी का इंजन आता है, लो वो तो ज़्यादा पावरफुल वगैरह नहीं रहता। उससे अच्छा है दस बीस हज़ार या तीस चालीस हज़ार ज़्यादा देकर आप एस्प्रेसो ख़रीदो। तो ये एक वैल्यू फॉर मनी बन जाती है जब आप पाँच छः लाख तक कोई गाड़ी देखते हो। छः लाख तक ही आप इसे सीमित रख सकते हो। छः लाख के ऊपर आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं marutisuzuki में ही, जैसे कि वैगनआर है, सेलेरियो है, इग्निस है, इस तरह के ऑप्शंस आपके लिए खुले हो जाते हैं। स्विफ्ट भी, स्विफ्ट का बेस मॉडल भी आ जाता है छः सात लाख में। तो जब आप छः लाख के ऊपर जाते हो तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस खुले हो जाते हैं। तो ये छः लाख तक आपको लेनी है गाड़ी, तो ये आपको ज़रूर कंसिडर करनी चाहिए किसी को भी। तो ये है इसके एडजस्टेबल मिरर्स, आप देख पाओगे अंदर से ये मैनुअली एडजस्ट हो जाते हैं, आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्ट करने का कोई ऑप्शन नहीं मिलता इसमें। तो ये थी Maruti Suzuki S-Presso VXI, पाँच लाख पंद्रह हज़ार रुपये इसकी एक शोरूम प्राइस है और लगभग ये छः लाख रुपए को टच हो जाती है ऑन रोड की बात करूँ तो। सिटी में चलाने के लिए बहुत ही अच्छी गाड़ी है और सीएनजी में तो ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी बन जाती है, क्योंकि बहुत सारे माइलेज इसमें मिल जाती है हमें। तो ये मेंटेनेंस में भी बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस कम है इसका, तो लेडीज़ के लिए ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन होने वाला है और ज़रूर इसे कंसिडर करना चाहिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।